पहली वार जब भार्ती जन्ता पार्टी की सरकार प्रदेश में बनी थी तब उत्तर प्रदेश वासियों को इस बात का एसास हुआ था और आज अद्वुद संगम है विश्व उत्यमता दिवस और नाग पंचिनी का भी पवित्र पर्व है भायो बेनो विश्व उत्यमता दिवस के उसर पर देश भर के उन करड़ों उत्यमियों को जिनाने प्रभान मंत्री मौदी जी के नित्रुटों में भारत को आज मेकिन इंडिया के एक बेतरीन केंडर के लूप में स्तापित किया है उन सब को मैं हिर्दे से पधाई देता हूँ और उत्तर प्रदेश इस दिशे सोभा के साली है कि 1991 में इस ताला नगरी में यहां के उत्यमियों को एक नई पैचान देने के लिए सरदे बाबू कल्यार सिंजी ने यहां पर एक अलग से ताला नगरी का ही कठन किया था उसकी अस्थापना का काम किया था और आज मुझे बताते वेखे प्रसंता है जब 2017 में आधनिय प्रदाम मंत्री महोदी जी के नेत्रित्तो में उनके महर्ग दर्सन में और उस समय जब देश के भारती जन्ता पार्टी के धेक्ष के रूप में आज के देश के सशीख्रे और सैकार्ता मंत्री भारती जनता पार्टी को नित्रितों दे रहे थे उनके रणडी पी और मार्ग दर्सन में उत्तर प्रदेश में भारती जनता पार्टी की सरकार का कठन होता है कठन के समय प्रंप्रा का जुत्यम को पढ़ावाते में के लिए प्रदेश के वैसे भी सेक्टर को नहीं पैचानते ने के लिए वन डिस्टिक वन प्रोड़क्ट का जो कारे हुआ था आज अलिकर्ड की पैचान को भी बैस्टिक मानिता प्राप्त हो रही है वह यो बेनों सर्दे बाबुजी सदेव कहा करते थे जब उन्हें पंडित दियालुपात्याजी के एक आत्म मानो दर्शन पर विचार रख्त करने का जब भी आउसर मिला तो नहीं एक बाद बाद उस पस्ता से कही कि पेट को आहार, मन को प्यार, मस्तिस्क को विचार और आत्मा को संसकार इन चारों का जो समुच्य है, वही एक आत्म मानो बाद है और इसके अंसार मने अपना जीवन जीने का कारे किया था यही संसकार था, जिन संसकारों ने अपने ले राजगत्ती प्राप्ट करने से महत्वपुण प्रवुसी राम के चर्णों में राजगत्ती को समर्पित करने के लिए उस समय त्याग करने का कारे किया था और आज हम सब जानते हैं जो अभिहाल उन्निसो नब्वे, इक्यानवे, पानवे और उसके उप्रांत चला था उसकी पढ़्णती है प्रवुसी राम की पावन जन्भूमिय अयत्या में वग्वान स्री राम के भव्य मंदिर के निर्मान का कारे आजुतस्तर पर चला है आरकले संत्र में दोहजार चौबीस के जन्वरी मां में पान्सो भर्सों के तजार जिंदगार समाप्त करके वग्वान स्री राम पहली बार अपने भव्य मंदिर में विराजमान होकर कि हम सब को आस्री बात दे रहे होंगे तब बाबुजी को भी उनकी आत्मा को व्यसीन संतुष्टी की अन्मुतियो रहे होगी और आस्री बात दे रहे होंगे उनकी अत्मों समय जिस कारे के लिए 1992 में मैंने राजसत्ता को सोठोड़ा था आज वस्पना साकार हुआ है और यह कारे इसलिए संबा हुआ क्योंकि भाईयो बेनो डबल इंजन की सरकार की ताकत जब आन चन्मानस के आस्री बात से आगे वड़ती है तो हर मनोरत पूर्ण होते वे दिखाई देते हैं यह हर मनोरत पूर्ण होने का ये करम है आज अयोध्या में चावख्वान राम का भव्यमंदिर बन रहा है वहीं कासी में कासी विश्वनात भाम ब्रज पीर्थ का दिकास और दिकास की वे सभी बड़ी परियोसनाएं जिनके बारे में कभी सोचाई नहीं ताप लेकिन आज वे मौर्थ रूप लेती भी दिखाई देती हैं आजके इस ओसर पर जब चरदे बाबुजी के दिखिये पूर्णे तिखिके ओसर पर हम सब एक अत्रोय हैं बाबुजी का सस्थी ने दृप्रदेश को प्राप्त हुआ और इसलिए डबल इंजन की सरकार ने तै किया था बाबु जी की प्रधम पूरेती जी के उसर पर उत्तर प्रदेश के सबसे बड़े कैंसर संस्तान का नामकराण सर्देव बाबु कल्याण सिंग कैंसर सुपरेस्पेसलिटी हास्पिटल के रूप में स्तापित करने का कारे हुआ है और भाईो बैनों आधने प्रधान मंत्री जी की पेणा से उनके मार्ग दर्सन से बुलंसर में जिस बुलंसर को सर्देव बाबु जी की करन भूमी के रूप में वीचाना जाता है जहां से उन्होंने संसद में नेत्र को दिया था उस बुलंसर में बनने वाला मेडिकल कोलेग भी सर्देव बाबु जी के इनान पर बाबु कल्यान सिंग राज किये मेडिकल कोलेज की अस्तापना का कारे भी उतस्तर पर चला है अगले सप्ल में इस मेडिकल कोलेज में परवेश की प्रकरिया भी संपन्न हो करके बुलंसर और आजपास के नोज़वानों को इसमें परवेश की सुधा प्राप्त होगी आज के सासर पर एक बार फिर से सर्दे बाबु जी की स्मिर्थियों को नमन करते हुए मैं उन्हें बिनम्र सर्दान जली अर्पित करता हूँ अपने केंद्रिये नियताओ काप केंद्रिये ग्रे और सेकारता मंत्री जी काप मानिये प्यूस गोयत जी का मानिये सुंद्रा राजे जी काप उत्तर प्रदेश सासन की और से और उत्तर बिदे स्वास्टियों की और से एक बार फिर से फिरते से साकत और विनिंदन करते वे सर्दे बाबुजी को बिनम्र सर्दान जलियर फिर्ट करता हूँ धन्यबाद जैहिन